मोहले के अशोक खन्ना अपने बड़े बेटे राजेश खन्ना की मिमिकरी से जहां परेशान थे वहीं आजकल वो अपने छोटे बेटे सुनिल के डर की वजह से परेशान रहने लगे थे जब तक छोटा था तब तक तो ठीक था पर जब से बड़ा हुआ है हर जगा उसका डरना उन्हें दिन बदिन परेशानी में डाल रहा है पूठ फूठ पूठ बचाओ बया बचाओ बहुत पूठ का है का है अधूठ कर वो टेपल के पास उसने टेपल पर से गलास गरहा है और तेरा दिमाग खड़ाब हो गया है जो मेरी नीद कराब कर देती ओए होए वो खिड़की से आती हवा से गिरा है ओए क्या हुआ पुतर कौन चीखा पपाजी ये हवा से ग्लास क्या गिर गया कह रहा है कि पूत ने गिरा दिया बहिया मेरे साथ बात्रूम चलोगे जोर से आईए मुझे थोड़ी ना आईए मैं क्यों जाओ मेरे साथ मुझे ना डार लग रहा कहीं बात्रूम में पूत बैठा हो तो ओए यार पूत जब खाना ही नी खाते तो वो बात्रूम करने क्यों आएगा खून तो पीते हैं सुना नहीं गुर्खा का कह रहे थे ड्रेकल कह रहे थे मैं तो खून पी जाओंगा पपा जी इसके दिमाग से पुत्तो गडर निकाल लो नहीं तो यह परिशान करकर के मुझे मार कर पूत बना देगा बोलो खन्ना साहाव क्या हुआ आपके बेटे को ओकी दस्तान माद जी यह सुनिये लेकर नमबर का ड्रपोक है पूत्त से इतना ड्रता है कि ना रात को बच्चों के साथ लुका छुपी घेलता है और ना रात को उठीकर अकेले सूसू करने जाता है यहां तक कि शाम का ट्यूशन भी इसने सिर्व इसले छोड़ दिया कि आते आते नेरा हो जाता है और इसे पास की घनी बच्चिया से गुदरना पड़ता है वही बच्चिया जहां दो चुड़ैल बहने रहती है चुड़ैल बहने दिखा पापा मैंने कहा था न दमाद जी यह वैसी डर से ट्यूशन छोड़े बैठा है तुस्यों डरा रहे हो डरने की जरूरत नहीं बेटे हम आपको एक ऐसा जादूई तावीज बना कर देते हैं जिसके पास रहने से भूत प्रेत ड्राकुला चुड़ैल किसी की भी तुमारे पास आने की हिम्मत नहीं होगी तुम शाम को लेट तो क्या आदी रात को भी बग्या से आओ कोई तुम्हें छूब ही नहीं सकेगा साचंकल तो जल्दी से वो जादूई तावीज दे दो मुझे तो मैं आज जिसे ट्यूशन जाने लगू यह ले यह सारी बुरी बला से तेरी रक्षा करेगा जादूई तावीज पाकर सुनिल का होसला बढ़ जाता है वो शाम को ट्यूशन जाता है और पढ़कर लोटे हुए अंधेरा भी हो जाता है पर जैसे ही वो बग्या से गुजरता है अचानक दो चुड़ैले हस्ती हुई उसके सामने आ जाती है बड़े दिनों बाद ताजा शिकार मिला है और नमक लाजुक भी हाँ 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 ताजुगी चन चन आचन यह लोग कुछ भी कर ले मैड रने वाला नियो मेरे पास आली अंकल का तावीज है कमाल है यह लड़का हमसे डर क्यों नहीं रहा यह अपनी जेब पकड़े है इसका मतलब इसके जेब में जरूर कोई तावीज है तो चोड़ो इसे कोई नया शिकार ढूंडते है चलो दूसरे दिन वो यह बात दादा जी के पास बैठे अपने दोस्तों को बताता है तो सभी हैरान रह जाते हैं तो क्या बात करता है यार तावीज को देखकर चुड़ाल भाब गई ओ दिखे ही नहीं तवीज तो मेरी जेब में था उसके एसास ही भाग गई दादा जीए क्य क्यों नहीं हो सकता नौटी बेटे दुआ और भूजा में बहुत ताकत होती है आज रात को मुझे भी बाहर जाना है लोटते वो उसी जंगल से आना पड़ेगा क्यों ना मैं इसका तावीज चुड़ा ले जाओ फिर चुड़ाल मेरा भी कुछ नहीं विगाड़ पाएग चुप चाप निकल जाता है उसके जाने के कुछ तेर बाद फ्रेश होकर आया सुनिल स्कूल बैग उठाकर बाहर निकलता हुआ आवास देता है पापा भाईया मैं ट्यूशन जा रहा हूं अंधिर आउने से पहले आ जाना डोंट परी पापा मेरे पास तो तवीज है ना क मेरा कुछ ने बिगाड सकता वो देख नया शिकार आ रहा है चल पकड़ते हैं उसे बड़े दिनों बाद ताजा शिकार मिला है ने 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 मेरे पास बता है अरे पास आए बगैट खूल कैसे पीएंगे तेरा बड़ा काउला काउला माल है काजकी चंचना चंड चाड दो चाड दो चोड दो चोड दो चोड दो यह जोड दिया अरे यह तो कुदी मेरे हाथ में आगया तू मेरा शिकार होना चाहता है बच्चे हाँ नहीं, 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 हो जा, हो जा, मेरी जैसी अच्छी चुड़ है, तुझे पूरे जंगल में नहीं मिलेगी, छोड़ दो से, अरे, अरे, पक्ड़ो उसे, पक्ड़ो, यहां मार खाया हुआ पक्या, घबराया साब भागता हुआ, महले में पहुचता है, जहां दादा जी, बाकी बच्चों के साथ बैठे कैरम बोड़ खेल रहे हैं, ओए, क्या हुआ पक्या, तुझे न कबराया हुआ या क्यों है, क्या बताओ यार, जंगल से आ रहा था, वो दो चुड़ैल मिल गई, बहुत मारा मुझे, मेरा तो खूनी पी जाती, कैसे तैसे तो भाग करा है मैं, ओए, तो मेरे पाई सुनील के साथ आना चाहिए था न, उसके पास तावीज था, चुड़ैल कुछ नहीं कर पाती, अरे उसके पास नहीं, तावीज तो मेरे पास था, ये देख, तुमारे पास, हाँ, रात को अपन को जंगल से आना था, तो चुड़ैल से बचने के लिए अपन ने उसकी जेव से चुड़ा लिया था, फिर भी दोनों चुड़ैल ने अपन को बोध उठा उठा कर अवा में फेंका, गोल-गोल गुमाया, वो तो अचानक से वाँ सुनील आ गया, तो उनका ध्यान भटकती अपन वाज़ भाग गया, अरे फिर सुनील बेटा कहा ह मैं यहा हूँ दादा जी, तू ठीक तो है बेटा, मुझे क्या होगा, दोनों चुड़ैल मुझे देखी भागी, मेरे पस तवीज है न, हैं, तेरे पास कित्य है, तावीज तो पक्या के पास है, क्या बात करते हो भीया, तवीज तो मेरे पस, अरे हां, मेरे जेब में तो इजी नहीं है, कुमाल है, फिर भी चुड़ैल मुझे से डर कर भागी, और अब उनके पास तावीज होकर भी मुझे मारा, ऐसा कित्या दा जी, तुम्हारे पास तावीज तो थी, मगर तुम डर गए, इसलिए चुड़ैल ने तुम्हें मारा, क्योंकि भूत प्रेत उसे ह नहीं डराते हैं, या मारते हैं, जो डरता है, जबकि सुनील के पास तावीज नहीं थी, पर उसे लग रहा था कि उसके पास तावीज है, तो वो कॉन्फिडेंट था, चुड़ैलों से नहीं डरा, तो चुड़ैल खुट डर कर भाग गई, क्या समझे? कुछ समझ गया दादा जी, अज एक बात मेरी समझ में आगई, तवीज ववीज कुछ नहीं होता, सबकुछ इंशान का कॉन्फिडेंस होता है, और कॉन्फिडेंट आदमी हर मुश्किल का सामना कर सकता है